तो गाइज़ यार सिर्फ कौन सी ऐसी गलतियाँ हैं जिसको करने से छात्रों को परेशानियाँ हो रही हैं, यानी कि UFM का वो शिकार हो रहे हैं, कौन सी वार्निंग है जिसको आपको नज़रअंदाज नहीं करना है। सिर्फ जी हाँ गाइस देख सकते हैं, सिर्फ इन्हीं दो गलतियों से छात्र बेचारे परेशान। इस वार्निंग को नज़रअंदाज ना करें। चीटिंग का कौन सा तरीका बेहतरीन है, काफ़ी कुछ चीज़ें मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं, तो प्लीज़ वीडियो को टिल एंड तक वॉच कीजिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, देखो भाई वीडियो को अगर स्टार्टिंग में ही स्किप कर दोगे तो जो चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ सीधी सी भाषा में समझा दूँ तो आप जानने से वंचित रह जाओगे, समझ नहीं पाओगे, फिर पछताना तो तय ही है, श्योर एंड सर्टेन, इसमें कोई दो राय नहीं। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करते हुए ऑल पे क्लिक कीजिएगा, जिससे नेक्स्ट टाइम कोई भी वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मालूम चले। तो चलिएगा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पे आप देख सकते हैं कि एग्ज़ाम काफ़ी कई छात्रों का नज़दीक है और छात्र लगातार इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पे कमेंट कर रहे हैं कि सर चीटिंग का कोई बेहतरीन ट्रिक बताइए। तो भाई अगर आपके पास लैपटॉप मोबाइल का कम्बिनेशन है तो ये ट्रिक आपके लिए बेहद कारगर है। मोबाइल से मोबाइल टू कैसे करना है सब कुछ अभी आगे बताऊंगा। सबसे पहले हम बात करेंगे कि यहाँ पे बंदे ने लैपटॉप रख रखा है, एग्ज़ाम का जो क्वेश्चन है वो डिस्प्ले हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं बंदा जो है इस साइड इतने पे मोबाइल अपना टाइप कर रहा है, इधर भी कोई दिक्कत नहीं। बुक अच्छा खासा ओपन किया और कई सारे बुक ओपन किया हुआ है। तो आप गाइस देख सकते हैं ये इसी बार के online exam का हाल है। तो ये वाला जो ट्रिक है काफ़ी ज़्यादा मतलब मज़ेदार है और कमाल का ट्रिक है, तो इसे आप भी यूज़ कर सकते हैं। किसी प्रकार की मुझे जहाँ तक उम्मीद है कि दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा आपको, और काफ़ी अच्छी ट्रिक है, तो इसे आप ज़रूर यूज़ कीजिए, मैं तो बस यही कहूँगा। अब बात करते हैं कि भाई मोबाइल टू मोबाइल कैसे करना है। आप लोग कमेंट करके कहते हैं कि ना सर कि हमारे पास लैपटॉप नहीं है, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर लैपटॉप नहीं है तो मोबाइल से कैसे चीटिंग करना है सब कुछ बता दूंगा। गाइज़ यहाँ पे आप चीज़ों को देख सकते हैं कि अगर आपके पास मोबाइल है तो आप मोबाइल को अपने हाथ में ऐसा पकड़िए पोर्ट्रेट मोड में करके यहाँ से अपने हैंड में, और आप किसी चेयर पे बैठ के आराम से एग्ज़ाम दीजिए। देखिए यहाँ पे आपका हैंड है और उसके बाद ये आपकी बॉडी नियर अबाउट रहने वाली है समथिंग। तो बस इतना कहूँगा कि यहाँ पे आप दूसरा मोबाइल नीचे की साइड यूज़ कर सकते हैं और इससे क्या होगा कि आपका आई रोटेशन भी नहीं बिगड़ेगा और सब कुछ ठीक रहेगा। एक चीज़ ध्यान देना बहुत ही ध्यान से, दोनों मोबाइल के नोटिफिकेशंस को ऑफ़ कर देना, किसी भी प्रकार का साउंड न होने पाए, अदरवाइज़ प्रॉब्लम हो सकती है, बस इतना कहूँगा। तो इन चीज़ों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो फिर गाइज़ आपके लिए तो बल्ले बल्ले हैं। अब कई सारी चीज़ें और भी हैं जो इस वक्त आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं। यहाँ से मैं चीज़ों को हाईलाइट कर देता हूँ कि अंकित कुमार जो हैं वो प्रॉक्टर से जब बात की कर रहे हैं कि additional papers are not allowed in exam, kindly ask them to leave. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्रॉक्टर्स जो है यहाँ पे देखिए अंकित कुमार जी का क्या कहना है कि इनका समथिंग एग्ज़ाम जो था वो ऐसा दिखाने लगा था ब्लैक एंड वाइट। तो प्रॉक्टर ने इनसे कहा कि भाई आपको किसी भी हाल में जो भी रूम में है उनसे कह दो बाहर निकले, अदरवाइज़ आपको एग्ज़ाम छोड़ना पड़ सकता है। तो गाइज़ ये जो चीज़ें हैं एक्सक्लूसिव हैं, मतलब कोई नहीं आपको बताएगा दिखाएगा, मैं खुद दिखा रहा हूँ। आप देख सकते हैं प्रॉपर चैटिंग प्रॉक्टर्स के द्वारा। और यहाँ पे इनको साफ साफ वार्निंग मिली कि भाई देखो आप अगर आपके रूम में कोई दूसरा बंदा है तो आप उसे हटा दीजिए, कैमरा का साइड सही कर दीजिए, जिससे कि ये जो ब्लैक एंड वाइट वाला समस्या है वो दूर हो सके। और छात्रों ने फिर बाद में इसने किया, इसे थोड़ा सा UFM की वार्निंग भी मिली, कुछ वार्निंग्स मिली थी UFM की, जो भी चीज़ें थी आप देख सकते हैं बाकायदा इस वक्त स्क्रीन पे। अब चलिए बात करते हैं कि UFM कौन सी ऐसी गलतियाँ हैं जो आपको नहीं करनी है। इस बंदे की गलती ये थी कि ब्लैक एंड वाइट इसका वीडियो दिखा रहा था और साथ ही रूम में कोई दो सेकंड के लिए कोई आया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं पीछे की तरफ तो कोई आया था, तो इसके लिए प्रॉक्टर्स ने इसे मतलब वार्निंग दी थी। और ऐसी गलती आपको नहीं करना है, इन्हीं गलतियों के कारण जो छात्र हैं उनका UFM लगता है। तो मैं तो बस इतना कहना चाहूँगा कि भाई अगर आप ये ट्रिक अच्छा लगे तो ज़रूर यूज़ करना, अपने सारे दोस्तों में शेयर करना, क्योंकि एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक है। ऐसे में मैंने आपको लैपटॉप से मोबाइल का चीटिंग और मोबाइल टू मोबाइल का चीटिंग सब कुछ अच्छे से बता दिया है, समझा दिया है। उम्मीद करता हूँ आप सभी बाकायदा समझ गए होंगे। अब चलिए बात करते हैं कुछ और भी इंपॉर्टेंट चीज़ों की जो कि जानना बेहद अहम है।
डियर स्टूडेंट्स, अगर स्टडी करते वक्त आपको किसी भी टॉपिक में प्रॉब्लम हो रही है, कहीं भी आपको प्रॉब्लम हो रही है, तो आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन एप्लीकेशन लेकर आया हूँ। जी हाँ गाइस, फिलो एप्लीकेशन की मदद से इसमें जो भी बेहतरीन फीचर्स हैं उसकी मदद से आप किसी भी सवाल के जवाब पा सकते हैं। किसी भी टॉपिक के और किसी भी क्लास, किसी भी सब्जेक्ट के आप जो भी प्रॉब्लम है उसका आपको सोल्यूशन मिल जाएगा, वो भी बेहद आसानी से। आप उसको या तो आइदर फ़ोटो खींच के भी कर सकते हैं, फ़ोटो क्लिक करके, या फिर उस क्वेश्चन को टाइप करके भी सर्च कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, फिलो एप्लीकेशन में आपको सिंपल सा बस जो भी क्वेश्चन है उस चीज़ को टाइप करना है, उसके बाद अपना सिंपल सा सर्च कर देना है। किसी भी लैंग्वेज में आप सोल्यूशन पा सकते हैं, इधर हिंदी इंग्लिश किसी में भी आप पाना चाहें। और विद इन हंड्रेड सेकेंड जो भी एक्सपर्ट्स हैं वो खुद सामने आके आपके सारे सवालों के जवाब देंगे, आपकी जो भी क्वेरीज है उनको सॉल्व आउट करने की कोशिश करेंगे। तो गाइज आप बहुत ही बेहतरीन एप्लीकेशन है और एज ए स्टूडेंट मुझे मालूम है कि कदम कदम पे इस एप्लीकेशन की आपको ज़रूरत पड़ने वाली है। किसी भी टॉपिक में एज ए टीचर की तरह ये आपको हेल्प करेगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, तो जाइए सभी लोग इसे डाउनलोड कर लीजिए।
गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ और भी इन्फॉर्मेशन जो है उसको दिखा रहा हूँ कि भाई it seems your image capturing is stuck, there might be an issue with your webcam. तो गाइज ऐसी कुछ चीज़ें हैं जो छात्रों के साथ हो जाती हैं, तो इन चीज़ों की भी गलतियाँ आपको ड्यूरिंग एग्ज़ाम नहीं करना है, अदरवाइज़ ये चीज़ें आपको प्रॉब्लम में डाल सकती हैं। समझ गए ना। अब चलिए बात करते हैं आगे की। आगे कुछ और भी इमेज हैं जिनको जानना काफ़ी अहम है। अब यहाँ पे देखो इस बंदे ने क्या काम किया, आ, इसने स्क्रीन मिरर का यूज़ किया। हालांकि आपको स्क्रीन मिरर अलाउ नहीं है एग्ज़ाम में और ना ही यूज़ करना है। यहाँ से दूसरा था वायर के थ्रू दूसरा बंदा जो है वो इनके कैमरे को देख रहा है, मोबाइल के थ्रू चीटिंग करके सर्च करेगा और फिर वहाँ से ये दिखा देगा ये अपना एग्ज़ाम दे रहा है, कोई दिक्कत नहीं। तो बस इतना कहना चाहूँगा कि इन चीज़ों का जो भी यूज़ है उसको बहुत ही एहतियातन तौर पे करना चाहिए, जिससे किसी भी प्रकार का इशू ना हो। It seems your image capturing has been stuck. तो गाइज़ ये जो प्रॉब्लम होती है छोटी छोटी, कुछ नेटवर्क इशू, कुछ एग्ज़ाम पास, साथ ही प्रॉक्टर्स के साथ मिसबिहेव, यही UFM के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं।
मैं आपको साफ साफ सीधे भाषा में समझा दूं कि कुछ लोग हैं UFM को लेकर मतलब लपट गए हैं, लेकिन आपको ऐसा नहीं, घबराने की ज़रूरत नहीं है। तीस बच्चों का ही तो लगा है UFM, तो आप इतना क्यों है परेशान हैं? बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ना ही डरने की ज़रूरत है। एकदम चिल करो और रिलैक्स होके रहो, पहली बात। और दूसरी बात ये जो मैं आपको समझाना चाहूँगा कि भाई ठीक है, सिर्फ एक दो वीडियोज़ देखिए आप दिन में, आपका एग्ज़ाम नज़दीक है, कोई डाउट है तो आप मेरे को पर्सनली instagram पे ज़रूर फॉलो करके रख लीजिए। टेलीग्राम पे हम लोग क्या काम करते हैं कि कोई भी वीडियो आने वाली होती है तो आपको नोटिफिकेशन कुछ ना कुछ किसी न किसी माध्यम से बता दिया जाता है, तो आप इंपॉर्टेंट वीडियोस को मिस मत किया कीजिए, ज़रूर देखा कीजिए। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अभी जुड़ जाइए हमारे साथ और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना। आप लोग कहते हैं सर नोटिफिकेशन नहीं आता, जब आप बेल आइकन को प्रेस करेंगे तभी हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेंगी। तो गाइस यार उम्मीद करता हूं कि काफ़ी कुछ चीज़ें सीखने को मिली होंगी इस वीडियो में। ये वीडियो आपको पर्सनली कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना, मैं सारे कमेंट्स को पढ़ रहा हूँ इवन। और इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों में शेयर करना, क्योंकि एग्ज़ाम नज़दीक है, कोई नहीं पढ़ा है, आप भी नहीं पढ़े हैं, कौन सी गलतियां हैं जो एग्ज़ाम के जस्ट पहले नहीं करनी है, अदरवाइज़ प्रॉब्लम हो सकता है, उन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। तो चलेगा इस वीडियो को लाइक करते हुए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।